हेलो दोस्तों, phd का एक नया नोटिफिकेशन स्टार्ट हो गया है जो कि iit Kanpur से है। दोस्तों इन्होंने काफ़ी सारे सब्जेक्ट के लिए आवेदन मांगा है। सबसे पहले हम आपको कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स दिखा देते हैं। दोस्तों आप जैसे ही अप्लाई नाउ पर सेशन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने डिटेल्स आ जाएगी कि ये M tech, P H D, M S P research. हम phd के लिए देखेंगे तो phd के लिए भी आवेदन मांगा गया है। लिंक सामने दी हुई है तो आप आवेदन कर सकते हैं। इसके अंदर sponsored part time for national external content सात नवंबर तक इसको आवेदन कर सकते हैं। सात नवंबर इसकी लास्ट डेट रहेगी। दोस्तों फिर भी आपको कोई दिक्कत आती है तो आप इनके ईमेल पर कांटेक्ट कर सकते हैं। ईमेल दिया हुआ है, आप देख सकते हैं ईमेल यहाँ पर दिया हुआ है। और दोस्तों यहाँ पर सैम्पल एप्लीकेशन भी यहाँ पर दी हुई है तो आप क्लिक करके देख सकते हैं। हम बैक जाके आगे अदर डिटेल देख लेते हैं। दोस्तों आप कॉन्टैक्ट द डिपार्टमेंट पर क्लिक करेंगे तो आपको डिपार्टमेंट की डिटेल्स आ जाएगी कि कौन कौन से डिपार्टमेंट के अंदर आवेदन मांगा गया है और उससे रिलेटेड मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी भी दिख जाएंगे आपको। तो वो डिपार्टमेंट आप देख सकते हैं, aerospace engineering, biological science, bio engineering, chemical engineering, chemistry, civil engineering, computer science and engineering, design, electrical engineering, material science and engineering, material science programme, mechanical engineering, mathematics and statistics. ये कुछ डिपार्टमेंट है जिसके अंदर क्या आवेदन मांगा गया है और इसके अंदर भी रिसर्च एरिया काफ़ी सारे होते हैं जिसके अंदर क्या आप अपनी phd कर सकते हैं। दोस्तों आप बैक जाकर हम अदर डिटेल और देख लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर सभी के लिए दिख जाएगी अलग अलग, देख, देख, देख सकते हैं। दोस्तों phd के लिए भी बताया गया है यहाँ पर phd इन इंजीनियरिंग और जिसमें कि aerospace engineering, biological science and bio engineering, chemical engineering, civil engineering, computer science and engineering, electrical engineering, management science, material science and engineering, interdisciplinary जो भी प्रोग्राम वगैरह है जो भी इसके अंदर है वो देख लीजिएगा। एलिजिबिलिटी इसके अंदर मास्टर डिग्री रहेगी और जो, जो कि मार्क्स या सी जी पी आई इससे बिलो नहीं होना चाहिए। ये लिखा हुआ है कि बैचलर डिग्री है आपके पास में इंजीनियरिंग और साइंस के अंदर फोर ईयर वाली तो सेवेंटी फाइव परसेंट से नीचे नहीं होना चाहिए या seven point five C P I से कम नहीं होना चाहिए और आपके पास में वैलिड गेट स्कोर भी होना चाहिए, ये बताया गया है। और मास्टर डिग्री के लिए बताया है कि six point five C P I से कम नहीं होना चाहिए, यानी कि सिक्सटी फाइव परसेंट से कम नहीं होना चाहिए। फर्स्ट डिवीजन के साथ में बैचलर डिग्री की हो और valid J R F GATE score भी हो। ऐसे करके सभी के लिए अलग एलिजिबिलिटी बताई गई है, तो आप देख सकते हैं बैचलर डिग्री के साथ में। और यदि किसी ने सी एफ टी आई से की है मास्टर डिग्री तो भी कर सकते हैं, पर वैलिड गेट स्कोर भी होना चाहिए। इस प्रकार सभी के लिए अलग दी हुई है। आप देख सकते हैं phd साइंस के लिए भी बताया गया है यहाँ पर, इसके अंदर भी लगभग सेम ही है। तो यह सभी के लिए आप अलग अलग देख सकते हैं। आप अच्छे से देख के ही दोस्तों आवेदन कीजिएगा। इसके अंदर भी नॉर्मल है सेम, बट फिर भी देख लीजिएगा आप एक बार और, क्योंकि कुछ एलिजिबिलिटी अलग अलग है। जैसे कि इसके अंदर ह्यूमैनिटीज़ वाले के अंदर यहाँ पर लिखा हुआ है कि फिफ्टी फाइव परसेंट ही चाहिए मास्टर डिग्री के अंदर, और फर्स्ट डिवीजन चाहिए बैचलर के अंदर, और नेट या जे आर एफ का सर्टिफिकेट चाहिए, गेट स्कोर चाहिए, ये लिखा हुआ है यहाँ पर। अब दोस्तों हम बैक जाके आपको अदर डिटेल्स वगैरह भी दिखा देते हैं।
जो कि आपको देखने को मिलेगी। उससे नीचे दोस्तों ये फाइनेंशियल असिस्टेंटशिप के बारे में भी बताया हुआ है यहाँ पर कि यहाँ पर phd वालों को सैंतीस हज़ार रुपये दो साल के लिए मिलते हैं और बयालीस हज़ार रुपये पर मंथ मिलते हैं अगले नेक्स्ट थ्री इयर्स के लिए। और दोस्तों यदि किसी के पास में एक्सटर्नल फंडिंग एजेंसी से भी है तो वो उसके थ्रू भी ले सकता है, तो ये उसके ऊपर है। और दोस्तों बैक जाके हम अदर डिटेल और देख लेते हैं। यहाँ पर फाइनेंशियल असिस्टेंटशिप के बारे में हमने आपको बता दिया है। दोस्तों यहाँ पर आगे इन्फॉर्मेशन ब्रोशर दिया हुआ है, तो इन्फॉर्मेशन ब्रोशर भी आप देख सकते हैं। यहाँ पर सब्जेक्ट के हिसाब से है, तो आप ये देख सकते हैं कि किसी का भी डाउनलोड कर सकते हैं। यानी कि हम जैसे केमिस्ट्री का देख लेते हैं, जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगी, तो आप पीडीएफ वो देख लीजिएगा। दोस्तों ये पीडीएफ हमने एस्ट्रोस्पेस इंजीनियरिंग का डाउनलोड कर दिया है, जो भी पहले डाउनलोड हो रहा था हमने वो कर लिया है। बाकी आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा जिस सब्जेक्ट के लिए आवेदन करें, तो यहाँ पर आपको डिटेल देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं phd इन ये सब्जेक्ट दिए हुए हैं काफ़ी सारे, तो आप ये नीचे देख सकते हैं काफ़ी सारे सब्जेक्ट हैं, उसके अंदर आप देख सकते हैं। लैब फैसिलिटीज़ भी यहाँ पर इन्फॉर्मेशन दी हुई है, फैकल्टी लिस्ट भी है सभी डिपार्टमेंट के हिसाब से, ये आप अच्छे से देख सकते हैं। और ये ब्रॉड रिसर्च एरिया भी यहाँ पर दिए हुए हैं, काफ़ी सारे हैं यहाँ पर, तो जिसके अंदर कि आप अपनी phd कर सकते हैं। इस प्रकार से आपको देखने को इन्फॉर्मेशन मिलेगी सभी की, और इसी सब्जेक्ट से रिलेटेड आपको यहाँ पर कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन भी देखने को मिलेगी। इस प्रकार दोस्तों आप सभी का देख लीजिएगा। अब दोस्तों हम वापस बैक Website पर लेके चलते हैं आपको। दोस्तों Website पर आने के बाद में हम पीछे चलते हैं वापस, ये बैक जाएंगे तो आपके सामने और भी इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेगी आपको। ये for specialisation details F A Q भी दिया हुआ है, तो आप ये भी देख सकते हैं। और नीचे ये सर्टिफिकेट्स वगैरह के बारे में बताया गया है कि ये देख लीजिएगा, ये पुराना नहीं होना चाहिए दोस्तों। O B C non criminal का सर्टिफिकेट एक अप्रैल दो हज़ार चौबीस के बाद का हो, और ये इसका टाइम पीरियड जनवरी दो हज़ार जनवरी दो पच्चीस तक होना चाहिए वैलिड। ऐसे ई डब्ल्यू सर्टिफिकेट के बारे में बताया गया है। और information part time student, external sponsor, foreign national सभी के लिए बताई गई है, तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों। ये है इसके बारे में इन्फॉर्मेशन। दोस्तों इसके रिगार्डिंग जो भी लिंक है वो हम Website पर दे देंगे। दोस्तों जब आप थ्री डॉट पर क्लिक करके यहाँ से आप होम पेज पर आएंगे तो आपके सामने और भी इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी। ये सभी इन्फॉर्मेशन आपको एक ही पेज पर मिल जाएगी। ये यहाँ पर थ्री डॉट से जाके आप देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर सभी सब्जेक्ट फिर से देखने को मिल जाएंगे आपको। हॉस्टल के बारे में, इंडियन कंटेंट के बारे में इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी। ऐसे ही आप के बारे में सभी इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेगी कि क्या क्या डिटेल्स वगैरह चाहिए आपको फॉरेन नेशन को भी, और अप्लाई किस प्रकार से करना है तो वो भी यहाँ पर बताया गया है। इंपॉर्टेंट लिंक वगैरह सभी मिल जाएगी दोस्तों आपको इसी पेज पर। और दोस्तों फ़ीस की डिटेल्स भी यहाँ पर बताई हुई है। दोस्तों यहाँ पर पाँच सौ रुपये फ़ीस रहेगी general, E W S, O B C और O B C non criminal content के लिए, और दो सौ पचास रुपये एस सी, एस टी और डी ए पी कंटेंट के लिए बताई गई है, जो कि नॉन रिफंडेबल फ़ीस होगी। और दोस्तों यहाँ पर लिंक दी हुई है अप्लाई करने की, आप देख सकते हैं। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो अप्लाई वाले सेशन पर आ जाएंगे फिर से, और ये अप्लाई भी कर पाएंगे। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने फिर से एक नई विंडो ओपन हो जाएगी और ये अप्लाई भी कर पाएंगे दोस्तों आप यहाँ से। तो ये देख सकते हैं यहाँ पर न्यू रजिस्टर पर क्लिक करके आप अप्लाई कर सकते हैं।
दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप हमसे Telegram पर भी जुड़ सकते हैं ऐसे ही phd से रिलेटेड नए अपडेट के लिए।